Our second exercise, exercise number 2, write the numbers name, मैंने आपको पहले भी homework में दे दिया है, numbers 1, 2, 100 तक, तो यहाँ पे हमें exercise दी गई है, numbers दी गई है, हमें क्या लिखना है, numbers name, तो यहाँ पे first one is 84, क्या है, 84 तो हमें क्या लिखना है, उसका name लिखना है, 84 का spelling, E, I, G, H, T, Y, F, O, U, R, 84 B, 59, 59 हमें क्या लिखना है, यहाँ पे, 59, 59 का spelling, F, I, F, T, Y, N, I, N, E, 59 63, 63 का spelling क्या है, S, I, X, T, Y, 63, T, H, R, E, E, 63 D, 78, 78, 70 का spelling, S, E, V, E, N, T, Y, 78, E, I, G, H, T, 78 यहाँ पे first letter किसा करना है, capital, ओके, now E, 35 T, H, I, R, T, Y, F, I, V, E, 35 उसके बाद, F, 26 26 तस नमबस नें, T, W, E, N, T, Y, 26 आप लोगों को एक्सराइज कंप्लेट करनी है, मेरे साथ, यह हमारी वर्क बुक में हमने exercise 1, 1 complete कर ली, exercise 2 भी complete कर ली, अब exercise 3 exercise 3 में आपको क्या करना है, write the numerals for that means आपको number लिखना है, क्या लिखना है, numbers तो यहाँ पर 28, 28 लिखा हुआ है, तो आपको क्या लिखना है, numbers में लिखना है, 28 right, second है 41, तो 41 में यहाँ पर भी आपको numbers लिखना है, 41 तो ए exercise आपको homework में करना है, right, तो यहाँ पर आपकी जो बुक से यहाँ पर hw लिखना है, यहाँ पर आप देख रहे हो, write the numbers लिखा है, यहाँ पर मैंने hw लिखा है, तो hw लिख दो यहाँ पर, एक पूरी exercise आपको homework में करना है exercise number 4, exercise 4 में क्या लिखा है, match the numbers with their names match the numbers with their names, तो वो भी आपको क्या करना है, homework में करना है यहाँ पर उपर hw लिख लो और आज की date लिख लो, hw और date लिख के exercise आपको homework में करना है exercise 3 और exercise 4, now exercise number 5, write the missing numerals, missing numbers missing numbers हमने पहले पी सिख लिया है, what is the meaning of missing number, missing number means कहीं बे भी छूट गया है कोई भी number, तो बीच में कौन सा number आटा है, वो backward number है कि forward number है वो हमें question देखके पहले पता लगाना है कि यह backward है या forward है, हमें यहाँ पर लिखना है कि या after number लिखना है, right तो यहाँ पर exercise number 5, first यहाँ पर हमें blanks दी गई है, फिर यहाँ पर 10 लिखा हुआ है उसके बाद 1, 2, 3, 4, and 5 blanks है, वापिस यहाँ पर 16 लिखा हुआ है, और इसके बाद यहाँ पर 2 blanks है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, यहाँ पर तो कुछ नहीं लिखा है, और यहाँ पर 10 लिखा है तो हमें क्या लिखना है, missing number, क्या लिखना है, missing numbers अब हम कैसे लिखेंगे, पहले decide करेंगे, यह backward number है, की forward number है तो 10 उसके बाद क्या आता है, 11, तो 10 है, 10 के बाद में 16 आता है तो यह कुन से number है, forward number है, तो 10 के पहले जो blank है, वहाँ पर क्या लिखेंगे what comes before 10, number 9, 10 के आगे कुन सा number आता है, 9 और 10 के बाद कुन सा number आता है, 11, 11, 12, 13, 14, 14, 15 उसके बाद यहाँ पर 16, 16 लिखा है, तो उसके बाद हम क्या लिखेंगे 17, 17 और 18, 18 आपको भी अपने book में लिखना है अगर आपको मेरे साथ exercise complete नहीं हो रहे हैं, तो आप video post करके भी exercise complete कर्स रखते हो रहे हैं now second, यहाँ पर 2 blinks लिखेंगे, फिर लिखा है 24 उसके बाद यहाँ पर 4 blinks है, 1, 2, 3 and 4 उसके बाद यहाँ पर लिखा है 29 और उसके बाद यहाँ पर 2 blinks लिखेंगे तो यहाँ पर भी आपको पता चल जाता है कि पहले कुणसा नमबर लिखना है, पहले what comes before and what comes after what is the number of 24 comes before, what comes before 24, 24 के पहले कुणसा नमबर आता है, 23 23, what comes before 23, what comes before 23, 22, यहाँ पर 22, तो यहाँ पर 22, 23, 24 उसके बाद क्या आता है what comes after 24, 25, 26, 27, 28, 29 यहाँ पर लिखा हुआ है, अब क्या लिखा है, what comes after 29, 29 के बाद क्या आता है, 30 30, उसके बाद 31, कम्प्लीट हो गए आपकी एक्सरसाइज, नमबर थ्री, यहाँ पर दो ब्लेंक्स दी गई है, 80, उसके बाद यहाँ पर 5 ब्लेंक्स दी गई है, 1, 2, 3, 4 and 5, उसके बाद लिखा है, 86 और ब्लेंक्स, यहाँ पर भी क्या लिखना है what comes after and what comes before, 18 comes before, 80 comes before क्या आता है, मतलब 80 के पहले कौन सा नमबर आता है 79, or 79 comes before 78, now 80 come after 81, 81 come after 82, 82 come after 83, 83 come after 84, 84 come after 85, 85 come after 86, यहाँ पर लिखा हुआ है, 86 come after 87 तो यहाँ पर मिलने आपको 3 exercise, 3 का नमबर तकरा है, 1, 2 and 3, उसके बाद यहाँ पर लिखा है, 49, तो exercise आपको अपने आप कंप्लेट करनी है, चलो जिसको आता है वो फटा-फट मेरे साथ कंप्लेट करते जाओ, 49 के बाद, और यहाँ पर सेकेंड 92, what comes before 92, 92 के बाद, 92 के पहले कुछ साथ नमबर आता है, 91, तो यह भी लाइन आपको कंप्लेट करनी है, फिर next, 33, 33 come after, वो भी आपको end तक कंप्लेट करना है, चलो फटा-फट से कंप्लेट करो यह तीन लाइन, तीन लाइन कंप्लेट हो जाए, उसके बाद आपको पेस्टर्न करना है, हो गई आपकी एससाइस कंप्लेट, एक्सराइस नंबर 6, एक्सराइस 6, एक्सराइस 6, एक्सराइस 6, आपको आप लोगो की चुप आगे वाली एक्सराइस है, वो कंप्लेट हो गई, हो गई ना, कंप्लेट ? Now, exercise 6. Counting by 2's right numbers starting from. यहाँ पे starting number दिया गया है. उसके बाद हमें counting करके 2's numbers keep करके हमें यहाँ पे numbers लिखना है. That means keep counting. क्या बोलते हैं हम उसको? Skip counting. Skip यानि छोड़ देना. Skip यानि छोड़ देना. इसको हम क्या बोलेंगे? Skip counting. यहाँ पे आपको counting कैसे करनी हैं? यहाँ पे हमें दिया गया है. इसे चेक नहीं करना हैं. पहले हमें कैसे आती थी patterns? यहाँ पे 20 लिखते रहें. यहाँ पे blanks. यहाँ पे 20. 3. यहाँ पे blanks. उसके बाद भी blanks. 21 और 23. इसके बीच में कितने numbers की थे यहाँ पे? 21, 22. कितने number है? और 23. कितने number count skip है यहाँ पे? 3 number. 1, 2, 3. देट मेंस 21, 22 और 23 भी हम count करेंगे. तो यह कितने number skip है? 3 number. तो यहाँ पे हमें 22 numbers दिया गया है. यहाँ पे हमें 22 दिया गया है. और instruction में हमें दिया गया है कि आपको 2s count करके लिखना है. कितना count करके लिखना है? 2s count करके लिखना है. तो कैसे 2s count करेंगे? 22. वैसे 2 fingers अमेंसे रखेंगे. What comes after 22? 23 and 24. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? 24. 24 के बाद हम क्या करेंगे? 2 fingers आपको यहसे ही रखने है 22 के बाद. 24 के बाद. 25 और 26. 26. 26 come after. 27. 28. write down 28. 28 come after. 29. और 30. 30. तो यहाँ पे दूसरा जड़ नमबर है वहाँ पे लिखना है. 30. के बाद 2s count करना है. 31 और 32. तो हम क्या लिखेंगे? 32. ऐसे ही आपको पूरी exercise complete करना है. और A, B, C. आपके ऐसे 2 finger रखेंगे exercise complete करना है. और homework में क्या है? आपको write down कर लो. exercise नमबर 3, 4 और 5 जो में क्या है क्या है. और exercise नमबर 6. इन वर्क बुक. इन वर्क बुक. पेस नमबर 6, 7 और 8. 6, 7 और 8. दाइएणगे नमबर 3 और 8. म समादेगे, दो एक बुक. आपके विखेंगे सेती mess VOuga क्या है सहुआ है और 10 पर पर लाएगो जोरी देएगे